अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कहानी लोमड़ी और सारस। इस कहानी में हम देखेंगे दो दोस्त, लोमड़ी और सारस। गर्मी का मौसम होता है। गर्मी की वजह से सारस को कुछ खाने के लिए नहीं मिलता है। लोमड़ी उसकी दोस्त होती है। अब सारस को लोमड़ी दावत देती है कि सारस, आज तुम्हें मेरे घर पर दावत है, ज़रूर आना। सारस खुश होता है और उसकी दावत को कबूल करता है। अब जैसे ही वो दावत के लिए जाता है तो देखता है कि लोमड़ी ने तो खाना दो थालियों में रखा है। लोमड़ी खुद सारा खाती है और सारस अपनी लंबी चोंच होने की वजह से कुछ नहीं खा पाता और भूखा ही रह जाता है, लेकिन अपने दिल में बदले की ठान लेता है। अब इसी तरह एक दिन सारस लोमड़ी से कहता है कि आज तुम्हें मेरे घर पर दावत है, ज़रूर आना, मैं इंतज़ार करूँगा। लोमड़ी बहुत खुश होती है। तो जो सारस है उसने भी खीर बोतल नुमा बर्तन में रखी होती है। वो आराम से खुद खीर खाती है, खाता है पेट भर कर, और जो लोमड़ी है वो भूखी ही रह जाती है। उसे याद आता है कि मैंने भी सारस के साथ ऐसा ही किया था और इसने मुझे उसी का बदला लिया है। सच है, अदले का बदला ही होता है। तो प्यारे बच्चों, इसको कहते हैं अदले का बदला, यानी जैसा करोगे वैसा भरोगे। अल्लाह हाफिज़।